हेलो फ्रेंड्स बहुत सारे लड़कों का मैसेज आया था है कि ट्राइवलिंग के समय मैं कौन से सप्लिमेंट क्यारी करता हूँ तो आज का वीडियो उसी टॉपिक पे हैं कि मैं आपको दिखा हूँगा कि मैं मेरा डायेट कैसे फॉलो करता हूँ और सप्लिमेंट कों से क्यारी करता हूँ तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ एसे बैंग रहती है जब भी मैं ट्रावलिंग पे तिन चाह दिन से ट्रावलिंग पे ट्रावलिंग ही कर आँ आपको दिखाऊ हूं गूत प्र का डबादा इसमें इसमें टालके लाया है यह होगी फर्स सप्लीमेंट उसकी बाद हम देखेंगे इसमें बीसी डबल है आप लेबर पर मत जाहिए अंदर जो सप्लीमेंट है उसको मैं बताऊँगा सेकंड सप्लीमेंट है बीसी डबल है जो में क्यारी करता हूँ ट्रैवलिंग के समय कि इसमें मैंने लाया है इसमें मेरे ट्रैवलिंग के समय हमेशाए साथ में रहता है मतलब मसल लॉस ना होने के लिए मैं यूज़ करता हूँ इसको के बाद कैल्सियम यह यह मनलब इसमें टैबलेट फॉर्म में तो यह भी मैं सप्लिमेंट यूज़ करता हूँ कि उसके बाद मल्टि विटैमिंग इसकी टैबलेट फॉर्म में है उसके बाद जेड़ में यह भी मेरे साथ हमेशा रहता है यह भी टैबलेट फॉर्म में इसको मैं रात में लेता हूँ ताकि मुझे अच्छी नीज़ आ जाए और बाकी का मैं आपको डीटेल में बाकी का वीडियो बना हूँगा मैं हर एक सप्लिमेंट पे कि मैं क्यू यूज़ करता हूँ और यह प्री वर्कॉट हमेशा यूज़ करता हूँ और मेरे बैक में हमेशा रहते हैं पेन खजूर इससे जो भी बॉडिविलिंग की प्रीप्रेशिंग कर रहे हैं जो भी लड़के एक साइस करते हैं जिनको इन्स्टाट एनरजी चाहिए कभी-कभी ऐसा होता है कि आलील शुगर सॉल्ट कंग खाने से एनरजी लॉस हो जाती है पर इसके इसको आप तूरन लेंगे तो आपको इन्स्टाट एनरजी मिल जाएंगी क्योंकि ब्लड में जल्दी मिक्स हो जाता है तो यह मेरे साथ हमेशा साथ मिलता है जब हम हार्ड बरकोर टायट एक तो हमारी वीपी हमेशा थो हमेशा हमेशा तो उसके कारण हमीं किश्मंष अमें में रखना चाहिए कि इसमें पोटेश्यम रहता है जब भी आपकी बीपी हाय हो जाएंगी तो आप इसका इस्तिमाल करें बीपी आपकी जन्दी नॉर्मल हो जाएंगी इसके साथ मैं एक बनी भी रखता हूं साथ में यह भी मुझे इंस्टाट एनरजी देने का ताम करता है और किसी भी आप ट्राइवलिंग कर रहे हैं तो इन्वार्मेंट चेंज हो जाता है तो उसके गारण खासी होना कुछ भी कोड़ सर्दी होना तो उसके गारण यह एंट ले सकते हो तो आपको कुछ साइड इपेफ नहीं होगा इन्वार्मेंट का अलग-अलग जबर पे जाने के बाद और यह में चीज बताना बुल गया है कि ग्लुकोसा माइन कंट्रेंट का सप्लिमेंट है तो यह मेरी अभी शुरू है मलब जिनके भी जॉइन पेन एकदम पेन कर रहे हैं एक साइस करने लेकारण तो इसे जॉइन पेन पूरी तरह मुलब पूरी तरह कम हो जाएंगे तो इसका वीडियो में पात्मी बनाओगा टीटेल में तो आप यह देख लिए यह मेरा सप्लिमेंट स्टैक तो ट्रावलिंग शुरू है अभी 3-4 दिन ट्रावलिंग शुरू रहेंगी तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और यह सभी सप्लिमेंट जो है मसल गेर कंपन तो आपने देखा कि मेरा सप्लिमेंट स्टैक में क्या कैरी करता हूँ तो वीडियो अगर पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेर ज़रूर करें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और आप मुझे सजेश्ट करें कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक